हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Nishakipathshala में आपका स्वागत है। हमारा आज का मुहावरा है एक और एक ग्यारह होना। पहले हम मुहावरे का अर्थ जानेंगे, फिर मुहावरे को वाक्य में कैसे प्रयोग करेंगे ये भी जानेंगे। चलिए पहले मुहावरे का अर्थ देखते हैं। मुहावरा है एक और एक ग्यारह होना, जिसका अर्थ है एकता में शक्ति होना या संगठन में शक्ति होती है। अब वाक्य प्रयोग करते हैं। पहला वाक्य है, पिताजी ने अपने दोनों बेटों को समझाया कि तुम लोग अगर एक होकर व्यापार करोगे तो बहुत उन्नति करोगे, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। दूसरा वाक्य है, गोपाल और सोहन अपनी शत्रुता भुलाकर पुनः एक हो गए तो उन्हें देखकर गांव वालों ने कहा कि यह तो अब एक और एक ग्यारह हो गए हैं। इसी तरह से और मुहावरों के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करिए। मिलते हैं अब एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.